नमस्कार दोस्तों, Tech Smart Advice YouTube channel पे आप सभी का स्वागत करता हूं। गाइस, आज मैं आपके सामने यहां पे दो प्रोडक्ट्स का आज मैं अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करने वाला हूं। ये जो यहाँ पे आपके सामने है, ये है एक ट्राइपॉड एंड एक BOYA का माइक है। ये एक बेसिकली जो ब्लॉगिंग करते हैं, अगर आप ब्लॉगिंग करते हैं, ब्लॉगिंग के तौर पे भी आप इसे बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। ख़ास तौर पे ये ब्लॉगिंग ट्राइपॉड है, जिसके चलते अगर आप सोच रहे हैं ब्लॉगिंग करना तो ये दोनों प्रोडक्ट, अगर आप ट्राइपॉड एंड माइक लेना चाहते हैं तो ये दोनों प्रोडक्ट ब्लॉगिंग के लिए बिल्कुल बढ़िया है, बहुत ही सेफ एंड सुरक्षित है और बहुत ही फ्लेक्सिबल है। कैसे है, क्या है, आज मैं इस वीडियो में दोनों प्रोडक्ट का मैं अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हम यहाँ पे ट्राइपॉड को ले लेते हैं और साइड में मैं जो इस माइक को मैं साइड में कर देता हूँ। ये जो ट्राइपॉड है ये एक फ्लेक्सिबल ट्राइपॉड है और साइड पे यहाँ पे बताया गया है ब्लॉग now with Ulanzi. ये Ulanzi का ट्राइपॉड है और यहाँ पे किस तरह से पीछे की ओर अगर देखेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मोबाइल का जो यहाँ पे माउंट दिया गया है इस तरह से है। आप इसके ऊपर माइक भी सेट कर सकते हैं। किस तरह से सेट करेंगे सब कुछ हम बात करेंगे, तो शुरू से अंत तक देखते रहिएगा। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे बारकोड दिया गया है, यहाँ पे वीचैट आप ज्वाइन कर ये सभी हैं और यहाँ पे कुछ खास नहीं है। और यहाँ पे ट्राइपॉड का लुक, अंदर जो ट्राइपॉड का लुक है कुछ इस तरह से है और इसके अंदर कुछ नहीं है। अभी हम इसको ओपन करते हैं तो इसके अंदर मैनुअल गाइड वगैरह देता है, इसको हम ओपन कर देते हैं और साइड पे रख देते हैं। और यहाँ पे कुछ मैनुअल गाइड है। आपके पास जब फर्स्ट टाइम आएगा कुछ इस तरह से होगा, ठीक है, इस तरह से लॉक किए होंगे और ये इसका ग्रिप क्वालिटी कुछ इस तरह से होगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसका ग्रिप क्वालिटी आप यहाँ से देख सकते हैं। ओके, यहाँ पे क्या क्या चीज़ें हम बात करते हैं। यहाँ पे अगर जब आप फर्स्ट टाइम इसे करेंगे तो ये थोड़ा सख्त होगा, आपको इसे इस तरह से खोलना है। खोलने के बाद ऊपर के अगर बंद पोजीशन पे आएगा तो कुछ इस तरह से होगा। इस तरह से बंद पोजीशन में अगर आप डी एस एल आर के लिए यूज करते हैं इस ट्राइपॉड को, तो यहाँ पे डी एस एल आर के नीचे जो होल होते हैं लॉक करने के लिए ट्राइपॉड को, ये डी एस एल आर के लिए है। अगर आप मोबाइल के लिए यूज करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको सिंपल सा प्रोसेस, इसको ओपन करना होगा और इस वाले पोर्शन को इस तरह से ऊपर उठाना होगा। दूसरे वाले जो ट्राइपॉड होते हैं क्या होते हैं, यहाँ पे मोबाइल के लिए अलग से माउंट होता है, उसको आपको इन करना होता है, उसके बाद जाके आप यहाँ पे लगा सकते हैं। तो मोबाइल किस तरह से माउंट करेंगे, अभी मैं मोबाइल का माउंट करके आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे आप देखेंगे मैंने यहाँ पे फ़ोन को होल्ड किया हुआ है और यहाँ पे आप देख सकते हैं बड़े बड़े ही सख्त तरीके से यहाँ पे होल्ड हुआ है। अगर हम पीछे की ओर देखते हैं तो यहाँ पे देखिए इसका जो ग्रिप है बहुत ही सख्त तरीके से हुआ है, ये गिरने की या खुल जाने की यहाँ पे कोई चांसेस नहीं है इसके ऊपर।
ठीक है। और अभी मैं इसको निकाल देता हूँ। तो आशा करता हूँ आप समझ चुके होंगे। उसके बाद क्या आ जाता है यहाँ पे, ये जो माउंट ये जो माउंट पोर्शन है ये अगर लूज करेंगे तो ये लूज करने पे इसको आप इस तरह से अप्स एंड डाउन्स अपने पोजीशन पोजीशन अनुसार आप यहाँ पे इसको रख सकते हैं। आपको अगर ऊपर चाहिए तो इसको घुमाना होगा, यानी स्लो करना होगा। जब इसका पोजीशन सेट हो जाएगा आपको इसका इस तरह से घुमा देना है, ये लॉक हो जाएगा, ठीक है। अगर हम इसका क्वालिटी बात करते हैं तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी फ्लेक्सिबल क्वालिटी है। ब्लॉगिंग के लिए बहुत ही खास इसीलिए है क्योंकि जब आप ब्लॉगिंग करेंगे तो आपको हाथ में एक ग्रिप का फ्लेक्सिबल होना चाहिए ताकि आप आसान तरीके से ब्लॉगिंग कर सकें, जो कि यहाँ पे दिया गया है। और इसको आप अगर फोल्ड करना चाहते हैं, मान के चले कहीं लॉक पे आप होल्ड करना चाहते हैं तो इसी तरह से बैंड करके भी आप रख सकते हैं, ठीक है। इसको आप कहीं पे भी होल्ड करके रख सकते हैं या टेबल के ऊपर भी आप इस तरह से रखेंगे, उसका पोजीशन सेट कर देंगे तो देखिए ये इस तरह से होल्ड हो जाएगा। इसके बाद आप पोजीशन चेंज करके टेबल में रख के भी आप कोई भी काम यहाँ से इस ट्राइपॉड के माध्यम से कर सकते हैं। अभी हम आते हैं इसके साथ, जो ये अलग से मैंने लिया हुआ है BOYA का, इसके साथ ये नहीं आया हुआ है। अगर आप लेना चाहते हैं दोनों का लिंक मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर डाल दूंगा, ठीक है। ये BOYA का माइक है B one M M. अगर आप लेना चाहते हैं तो उसके ऊपर जो बारकोड है एंड वेरीफाई जो बैच है इसको देख के ही आप परचेज कीजिएगा ऑनलाइन पे। तो जो मैं लिंक देने वाला हूं उसके ऊपर आपको इस तरह से बैच मार्क मिल जाएगा। खास तौर पे जो ब्लॉगिंग करते हैं उसके लिए ये माइक है। आप अगर ब्लॉगिंग, क्योंकि ब्लॉगिंग का सेट मैं दोनों वीडियो पे, इस वीडियो पे मैं बता बता रहा हूं, तो इसके साथ अगर आप लेंगे तो दोनों का ब्लॉगिंग के लिए बहुत ही फ्लेक्सिबल है। इसको हम अभी ओपन करते हैं। ओपन करने से पहले यहाँ पे कुछ दिखा देता हूँ फीचर। यहाँ पे फीचर के बात करते हैं तो compatible with smartphone, tablets, D S L R camera, ठीक है। और कैमकॉर्डर के साथ भी आप इसे यूज कर सकते हैं। लाइट वेट डायरेक्शन माइक है। मेटल कंजंक्शन, यहाँ पे यहाँ पे बैटरी की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि जैसे कि यह ट्राइपॉड के साथ होता है और फोन के साथ ये कनेक्ट होता है। अगर हम पोलर पैटर्न की बात करते हैं तो कार्डियोल्ड है एंड फ्रीक्वेंसी रेस्पॉन्स अगर बात करते हैं तो thirty five to eighteen hash rate आपको प्रोवाइड किया जाता है। Sensitivity minus forty two D B plus से है और यहाँ पे सिग्नल टू नॉइस रेशियो जो है यह सेवेंटी सिक्स डी बी है, ठीक है। प्लग आपको जो यहाँ पे मिलेगा, आपका अगर मोबाइल के साथ करते हैं तो three point five M M jack होगा। ये जो है जैसे कि ये स्मार्टफोन, टैबलेट या आप डी एस एल आर पे भी यूज कर सकते हैं। अगर वेट की बात करते हैं तो यहाँ पे इसका छियासी ग्राम हो जाता है। अगर इसका प्राइस की बात करते हैं तो मैं लिंक जो दूंगा उस पर आप चेक कर लीजिएगा। लेकिन जब मैंने इस माइक को मैंने परचेज किया था तब अराउंड इसका कॉस्ट था सिक्सटीन हंड्रेड इंडियन रुपीज, ठीक है। जैसे कि BOYA एक बाहर के कंपनी है, तो अभी मैं इसे ओपन करता हूँ।
तो बॉक्स के साथ कुछ इस तरह से आता है। यहाँ पे मैनुअल गाइड, ये स्टिकर होते हैं, ये वारंटी कार्ड होते हैं, लेकिन आपको लोकल कहीं पे इसका वारंटी, BOYA का कहीं पे भी वारंटी नहीं मिलता है। उसके लिए आपको सर जो मेन कंपनी है उस पर भेजना होगा, कांटेक्ट करना होगा। यहाँ पे मैनुअल गाइड है, मैनुअल गाइड की कोई ज़रूरत नहीं, मैं साइड पे रख देता हूँ। यहाँ पे कवर दिया गया है इसके साथ, ताकि आप यूज़ करने के बाद उसको आ, सुरक्षित तरीके से रख सके। केबल दिया गया three three point five M M jack cable दिया गया है और यहाँ पे ये माउंट के लिए दिया गया है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो ये और एक three point five M M jack cable दिया गया है। इस, इस बॉक्स के साथ चार चीजें दिया गया है। पहला जो है ये केबल है, केबल के ऊपर ये माइक्रोफोन है और यहाँ पे जो केबल है लगभग आधे मीटर का केबल है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं स्मार्टफोन लिखा हुआ है और साइड पे देखेंगे इसके स्टिकर के ऊपर लिखा गया है माइक्रोफोन। तो ये जो केबल है ये स्मार्टफोन के साथ जाएगा और दूसरे वाला जो केबल दिया गया है ये डी एस एल आर के लिए जाएगा। डी एस एल आर के साथ जाएंगे, आपका जो भी यूज करना दोनों के लिए दिया गया है। डी एस एल आर के लिए यूज करेंगे तो इस तरह से बैंड होगा, तो आपको समझ जाना है ये डी एस एल आर के लिए है। तो ये डी एस एल आर पे जाएगा। ये जो है माइक के पोर्शन पे इन इन होगा और ये डी एस एल आर पे जो है वहां पे इनपुट होगा। और हमारे पास जो है माइक्रोफोन है ये है। ये किस तरह से, ये जो उल्फ का जो एक स्मार्ट सेंसर दिया गया है ये किस तरह किस लिए दिया गया है और क्यों इसे ब्लॉगिंग के लिए यूज करना है, क्योंकि जब आप लॉन्ग ड्राइव के शूट करेंगे तब एक नॉइस रिडक्शन आता है, रोड का या साइड का एक नॉइस रिडक्शन आता है, ताकि क्या होता है कि जब आप शूट करते हैं तो शूट करने के साथ आपका बैकग्राउंड में बहुत सारा नॉइस आ जाता है। तो वो क्या करता है, ये उल्फ जो है, ये जो कॉटन के ये जो ऊल का दिया गया है, ये क्या करता है, नॉइस को रिडक्शन कर देता है, ताकि आपका वॉइस, आपका जो नियरेस्ट जो भी वॉइस आप रिकॉर्ड करते हैं वो क्लियर तरीके से रिकॉर्ड में आ सके, ठीक है, इसलिए दिया गया है। और इसको क्या करना है, इस वाले जो पोजीशन होते हैं जैक के, वो हमेशा इस माइक के अंदर इस तरह से होल्ड हो जाता है, जोर से आपको करना है। उसके बाद ये जो पोर्शन जाता है ये स्मार्टफोन के साथ चला जाता है, ये इस तरह से स्मार्टफोन के साथ इनपुट हो जाता है, ठीक है, इस तरह से तरह से आपको यूज कर लेना है। ये जो पोर्शन दिया गया है ये लॉक होल्डर है, उसे किस तरह से यूज करना है मैं अभी आपको बता देता हूँ। इसमें बहुत सारे पर्सन का तकलीफ होता है जो नहीं यूज करते हैं, मुझे भी फर्स्ट टाइम ये तकलीफ हुआ था, तो मैंने इसके बाद देखा। तो इसको पहले क्या करते हैं, यहाँ पे होल्ड किए जाते हैं, ठीक है, इसको होल्ड करके इस तरह से लॉक कर लेना है इसको। उसके बाद आपको क्या सिस्टम करना है, आपके सामने ये ओपन पूरी तरह से ये ओपन होगा, ठीक है, इस तरह से जो है ये लगे हुए होंगे पूरी तरह। तो मैंने जैसे कि बताया हुआ है ट्राइपॉड, और अगर आप ब्लॉगिंग करते हैं जैसे कि मैंने बोला ये उलंजी का ट्राइपॉड लेना है आपको, वो किस लिए लेना है, देखिए जब आप मोबाइल को यहाँ पे माउंट करते हैं इस तरह से, हम जब मोबाइल का जब हम इस तरह से माउंट करते हैं, माउंट करने के साथ क्या होता है, हमें माइक की जरूरत होती है, तो माइक को होल्ड करने के लिए उलंजी ने यहाँ पे मोबाइल के लिए यहाँ पे दिया गया है।
अगर आप दूसरे ट्राइपॉड को लेते हैं तो यहाँ पे ये वाला पोर्शन आपको नहीं मिलता है माइक को होल्ड करने के लिए, उसके लिए आपको अलग सा होल्डर लेना पड़ता है, उसके लिए बहुत ही आपको प्रॉब्लम करना पड़ता है माइक को होल्ड करने के लिए। लेकिन अगर आप ये वाला ट्राइपॉड लेंगे, यहाँ पे ये होल्डर आ जाता है, आप मोबाइल के लिए बहुत ही आसान तरीके से यूज़ कर सकते हैं। अभी किस तरह से होल्ड होगा देखिए, ये वाले पोर्शन जो है ये होल्ड नहीं होगा, ठीक है, नहीं जा रहा है। उसके लिए क्या करना होगा, मोबाइल को कुछ इस तरह से रखना है और ये वाले जो पोर्शन है, ठीक है, इसको ऊपर तक लेके चले जाना है। तो ये वाले पोर्शन जो है ये होल्ड मोबाइल होल्डर के लिए बन जाते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, उसके बाद देखिए अभी ये वाले जो होल्डर है, ये वाले पोर्शन पे मैं यहाँ पे ये वाले जो होल्डर पोर्शन है मैं जूम करके आपको दिखाता हूँ। ये वाला जो है देखिए ये वाला लॉक हो चुका है। उसके बाद आपको क्या करना है, इसको ही पकड़ के नीचे वाले जो लॉक पोर्शन है देखिए इसको इस तरह से घुमा देना है और नीचे की ओर आपको यहाँ पे लॉक कर देना है घुमा के। तो उसके बाद आप जितने भी यहाँ पे ब्लॉगिंग करें, जहाँ पे भी आप लॉन्ग ड्राइव करें, जैसे भी करें, ये गिरने वाला नहीं है। तो इसीलिए मैं यहाँ पे रिकमेंड कर रहा हूँ, मैं भी इसे लिया हुआ है काफ़ी कुछ रिसर्च करने के बाद और मुझे बहुत अच्छा लगा है, क्योंकि ये अगर आप ब्लॉगिंग करते हैं तो ब्लॉगिंग के लिए बेस्ट है ये माइक और ये ट्राइपॉड, क्योंकि ये ट्राइपॉड आपको लॉक होल्ड मिल जाता है जो मोबाइल से ब्लॉगिंग करना चाहते हैं उसके लिए। अगर आप डी एस एल आर के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो जब डी एस एल आर यहाँ पे लगेगा, ठीक है, डी एस एल आर इस जगह पे लगेगा, तो डी एस एल आर के ऊपर ऑलरेडी एक माउंट बना होता है, उसके साथ आप उस माइक को जो है, अगर आप डी एस एल आर है आपके पास, इस ट्राइपॉड में डी एस एल आर के साथ माइक का होल्डर माइक के ऊपर होता है, वो हो जाता है। तो आशा करता हूँ गाइस आज की इस वीडियो में आपको दोनों प्रोडक्ट का रिव्यू एंड अनबॉक्सिंग मैंने बहुत अच्छी तरीके से समझाने की कोशिश किया है, ताकि अगर आप ब्लॉगिंग करने के लिए सोच रहे हैं या कर रहे हैं लेकिन आपको अच्छा एक इक्विपमेंट नहीं पता है कौन सा लेना है, तो आप इन दोनों के साथ जा सकते हैं। अगर मैं बात करता हूं तो इसका कॉस्टिंग अराउंड मैंने थर्टीन हंड्रेड जैसे पड़ा इसका, और ये वाले जो है सिक्सटीन हंड्रेड पड़ा, तो लगभग आप कह सकते हैं ट्वेंटी नाइन हंड्रेड के आसपास मेरा ब्लॉगिंग का सेटअप यहाँ पे हो चुका है। और एक मैं बात बताना चाहूँगा, यहाँ पे जो है अगर आप लॉन्ग ड्राइव करते हैं, आपका यहाँ पे जो इस टाइप ट्राइपॉड पे और एक खूबियाँ है, इस ट्राइपॉड पे यहाँ पे देखिए एक लॉक होल्ड दिया गया है। ये किसके लिए है? ये है लाइट के लिए। एक्सटर्नल लाइट अगर आप यूज़ करना चाहते हैं, कहीं रात पे शूट कर रहे हैं, कहीं जगह पे हैं, तो एक्सटर्नल लाइट का यहाँ पे माउंट दिया गया है। इस यहाँ पे एक्सटर्नल लाइट आप यहाँ पे होल्ड करके भी रख सकते हैं ताकि आप आसान तरीके से नाइट विजन में भी शूट कर सके। तो आशा करता हूँ गाइस आज की इस वीडियो में आपको पूरी तरह से समझ में आ गया होगा कि अगर आपको ब्लॉगिंग सेटअप लेना है या कौन सा ट्राइपॉड या माइक लेना है, तो इस पे आप इस दोनों माइक एंड ट्राइपॉड के साथ आप जा सकते हैं। तो आशा करता हूँ गाइस आपको ये वीडियो पसंद आया होगा।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। कुछ भी सुझाव होता है नीचे कमेंट बॉक्स पे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हुए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, thank you so much. आगे और भी वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।